नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। बिहार में हाल में हुए राजनीतिक घटनाक्रम को लेकर के अभी भी बहस जारी है, मंथन हो रहा है कि आखिरकार जेडीयू प्रमुख और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विपक्ष की किस बात को लेकर के भड़के और इंडी गठबंधन छोड़ने का कर लिया फैसला। तो आपको बता दें कि बिहार में आरजेडी के साथ सीटों के बंटवारे से लेकर के कामकाज में तेजस्वी के हस्तक्षेप और रोजगार से लेकर के उन तमाम योजनाओं पर क्रेडिट लेने की होड़ से तो नीतीश कुमार नाराज थे ही। इंडी गठबंधन में राहुल गांधी ने उन्हें और ज़्यादा नाराज कर दिया था। 23 जून को पटना में उन्होंने विपक्ष की पहली बैठक कराई थी और उम्मीद ये किए थे कि उन्हें इस गठबंधन में फ्रंट फुट पर आकर के खेलने का मौका मिलेगा, तेजस्वी को सत्ता का हस्तांतरण कर देंगे। लेकिन जब गठबंधन में दल शामिल होने लगे तो नीतीश को किनारा किया जाने लगा। वो बात को समझ गए थे। बात तब जाकर के बढ़ गई जब 13 जनवरी को ऑनलाइन मीटिंग हुई, उसमें नीतीश कुमार को संयोजक बनाने पर आम सहमति लगभग बन गई थी। तभी उनके नाम का प्रस्ताव जैसे ही रखा गया, राहुल गांधी ने ये कह दिया कि ममता बनर्जी से डिस्कस करना होगा, वो इस मीटिंग में नहीं है। ये बात नीतीश कुमार को चुभ गई। बाद में नेता उन्हें मनाते रहे और सब सहमत थे कि नीतीश कुमार को संयोजक बना दिया जाए, लेकिन नीतीश कुमार ने इस ऑफर को ठुकरा दिया था और यहाँ तक कह दिया था कि संयोजक पद के लिए Lalu Yadav सबसे बेहतर रहेंगे। जो नीतीश कुमार को जानते हैं वो समझ गए थे कि नीतीश कुमार अब खुन्नस खा गए हैं, मानने वाले नहीं हैं, और वहीं से बात बिगड़ गई थी। सरकार तो पाला बदल करके बाद में बनी है। राहुल गांधी की यात्रा जब पश्चिम बंगाल से होकर के बिहार में पहुंचने वाली थी, ये कार्यक्रम उनको पता चल गया था और तभी नीतीश कुमार ने ये मैसेज करा दिया था कि राहुल की यात्रा में वो शामिल नहीं होंगे। इससे बात क्लियर हो गई थी कि सिर्फ राजद से नाराजगी की वजह से ये कदम नहीं उठाने जा रहे हैं, बल्कि राहुल गांधी और कांग्रेस से नाराज हैं। उनकी नाराजगी इस बात को भी लेकर के रही कि पहल उन्होंने की और स्टीयरिंग कांग्रेस ने संभाल ली। ठीक है, कांग्रेस बड़ा दल है, संभाल लिया, कोई बात नहीं, लेकिन जो अनुभवी नेता हैं, जो समझदार हैं, कम से कम उनसे व्यवहार का तरीका तो अच्छा होना चाहिए। राहुल गांधी कई बार हड़बड़ी में गड़बड़ी कर जाते हैं। अब वो दो तरफा लड़ेंगे। आ गए हैं एनडीए के साथ, तो एक तरफ जिस इंडी गठबंधन की उन्होंने नींव रखी थी उसी से लड़ाई लड़ेंगे, दूसरी तरफ जिस आरजेडी के साथ कल तक वो सरकार चला रहे थे उस आरजेडी से लड़ेंगे। माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव में BJP के साथ आने के बाद उन्हें फ़ायदा होगा, लेकिन विधानसभा चुनाव में उनका ये कदम उन पर भारी पड़ सकता है। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर कीजिएगा। रहिए न बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.